प्यारे विद्यार्थियों, आज की हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा बारहवीं का हिंदी आधार से संबंधित पुस्तक आरोह भाग दो में संकलित पाठ एक, आत्मपरिचय तथा दिन जल्दी जल्दी ढलता है, कविता का Revision test लेंगे। इस Revision test में कुल तीस प्रश्न हैं। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है। इस तरह से तीस प्रश्नों के लिए तीस अंक हैं। समय तीस मिनट है, यानी आपको इस तीस मिनट में इन तीस प्रश्नों का उत्तर देना है। जिन्हें तीस अंकों में तीस अंक प्राप्त हो जाएंगे, यानी तीस से तीस अंक मिलेंगे, तो भी यह माना जाएगा कि वे सर्वश्रेष्ठ हैं, उन्हें इस पाठ की अच्छी जानकारी हो गई है, क्योंकि तीस प्रश्न का उन्होंने सही उत्तर दिया है। और जिन्हें तीस में से पच्चीस अंक प्राप्त होंगे तो यह माना जाएगा कि वे श्रेष्ठ हैं, क्योंकि केवल पाँच ही अंक उनके कटे, कहीं उनसे चूक हो गई। वे इस पाठ को एक बार और पढ़ सकते हैं। जिन्हें तीस में से पंद्रह अंक प्राप्त होंगे वे औसत हैं, उन्होंने इस पाठ को ठीक से समझने की कोशिश की है, लेकिन वे समझ नहीं पाए हैं। उन्हें फिर से इस पाठ को पढ़ना है और इस परीक्षा Revision test को देना है। जिन्हें तीस में से दस अंक प्राप्त होंगे, ये ऐसा माना जाएगा कि इन उन्होंने इस पाठ को ठीक से पढ़ा ही नहीं, वे इस पाठ को समझ नहीं पाए हैं, क्योंकि जो दस अंक उन्हें मिले भी हैं वे तुक्के के आधार पर मिले हैं। तो उन्हें इस पाठ को, इस पाठ की व्याख्या को, इस पाठ के भाव को और अच्छी तरह से समझना है और समझ जाने के बाद फिर से इस Revision test को पूरी ईमानदारी के साथ देना है। तो मुझे पूरा विश्वास है कि उस समय उन्हें तीस से तीस या अधिकतम अंक प्राप्त हो जाएंगे। तो चलिए अब Revision test देते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर के रूप में दिए गए दो विकल्पों में से सही विकल्प छांटकर लिखिए। प्यारे विद्यार्थियों, इसमें जो भी प्रश्न हैं सभी प्रश्नों के उत्तर के रूप में दो दो विकल्प हैं, यानी प्रश्न है और उसके उत्तर के रूप में दो विकल्प दिया गया है, विकल्प क, विकल्प ख। उसमें से एक विकल्प सही है, दूसरा गलत है, तो आपको सही विकल्प चुनना है।
आपको इनमें से कुछ प्रश्न ऐसे भी मिलेंगे कि जिनके उत्तर के रूप में दो विकल्प दिए गए हैं, वे दोनों ही विकल्प आपको सही लगेंगे। ऐसा लगेगा कि क विकल्प भी सही है और ख विकल्प भी सही है। तो आपको वे जो दो विकल्प हैं जो आपको सही लग रहे हैं, उनमें से जो सटीक है, सर्वोत्तम है, उस विकल्प को चुनना है और लिखना है। पहला प्रश्न है, हालावादी कवि के रूप में कौन प्रसिद्ध हैं? उत्तर के रूप में क विकल्प हरिवंश राय बच्चन, ख विकल्प जयशंकर प्रसाद। दूसरा प्रश्न, बच्चन साहित्यिक उपनाम किस प्रसिद्ध कवि का है? क शमशेर बहादुर सिंह, ख हरिवंश राय। तीसरा, हरिवंश राय बच्चन का जन्म हुआ था। क 27 नवंबर 1907, ख 28 अगस्त 1907। चौथा प्रश्न, आत्मपरिचय कविता किस कवि की है? क रघुवीर सहाय, ख हरिवंश राय बच्चन। पांचवा प्रश्न, आत्मपरिचय कविता में हरिवंश राय बच्चन ने स्पष्ट करना चाहा है। क स्वयं को जानना दुनिया को जानने से कठिन है। ख स्वयं को जानना दुनिया को जानने से सरल है। छठवां प्रश्न, कवि में और दुनिया में क्या अंतर है? क पर्याप्त अंतर, ख जरा सा अंतर। सातवां प्रश्न, जगजीवन का भार लिए फिरने का क्या आशय है? सातवां प्रश्न, जगजीवन का भार लिए फिरने का क्या आशय है? उत्तर के रूप में क विकल्प, संसार की समस्याओं पर चिंतन करना। ख विकल्प, स्वहित की चिंता करना। आठवां प्रश्न, मानव जीवन में कष्टों को सहते हुए भी किसका माहौल बनाना चाहिए? क उत्तर, खुशी और मस्ती का माहौल। ख निराशा एवं उदासी का माहौल। नौवां प्रश्न, कौन सा प्रश्न कवि के पैरों की गति को शिथिल कर देता है? प्रश्न, कौन सा प्रश्न कवि के पैरों की गति को शिथिल कर देता है? उत्तर के रूप में क विकल्प, किसी से ना मिल पाने की निराशा से। ख किसी से मिलने की आशा से। दसवां प्रश्न, किसके गीतों, रोदन और वाणी में प्रेम झलकता है? किसके गीतों, रोदन और वाणी में प्रेम झलकता है? क कवि के, ख पाठक के। ग्यारहवां प्रश्न, आत्म परिचय कविता में भाषा का प्रयोग है। क साहित्यिक खड़ी बोली, ख अवधी भाषा। बारहवां प्रश्न, हरिवंश राय बच्चन प्रतिनिधि कवि हैं। क छायावाद के, ख छायावादोत्तर काल के।
तेरहवां प्रश्न, संसार के लोग किसमें खोए रहते हैं? क, भौतिकता में, ख, आध्यात्मिकता में। चौदहवां प्रश्न, लोग छंद की संज्ञा किसे देते हैं? क, कवि की पीड़ा की चित्कार को, ख, कवि की हँसी के उन्माद को। पंद्रहवां प्रश्न, दिन जल्दी जल्दी ढलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है पाठ उद्धृत है। क, मधुशाला से, ख, निशा निमंत्रण से। सोलहवां प्रश्न, जल्दी जल्दी का प्रयोग सहज अभिव्यक्ति प्रदान करता है। क, मन की व्यग्रता को, ख, मन की हीन भावना को। सत्रहवां प्रश्न, दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में कवि ने किसकी प्राप्ति की आतुरता को दर्शाया है? क, बीतते समय के साथ लक्ष्य प्राप्ति की आतुरता, ख, समय के साथ ताल न मिला पाने की आतुरता। अठारहवां प्रश्न, जल्दी जल्दी में कौन सा अलंकार है? क, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार, ख, उपमा अलंकार। उन्नीसवां प्रश्न, दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में किन चित्रों के द्वारा भाव प्रवणता की अभिव्यक्ति हुई है? क, रेखा चित्रों द्वारा, ख, मार्मिक चित्रों द्वारा। बीसवां प्रश्न, कवि के जीवन में कमी है? क, प्रेम की, ख, नीरसता की। इक्कीसवां प्रश्न, भव सागर में अलंकार है? क, यमक अलंकार, ख, रूपक अलंकार। बाईसवां प्रश्न, मुझसे मिलने में अलंकार है? क, यमक अलंकार, ख, अनुप्रास अलंकार। तेईसवां प्रश्न, मुझसे मिलने को कौन विकल, मुझसे मिलने को कौन विकल से क्या पता चलता है? क, कवि अकेला है, ख, कवि सबके साथ मिलकर रहता है। चौबीसवां प्रश्न, कवि किस लिए अपनी चंचलता त्याग देता है? क, किसी से मिलने की आस न होने पर, ख, किसी से मिलने की इच्छा से। पच्चीसवां प्रश्न, जहां पर दाना रहते हैं पंक्ति में दाना का क्या अर्थ है? जहां पर दाना रहते हैं पंक्ति में दाना का क्या अर्थ है? क, नासमझ लोग, ख, जानकार लोग। छब्बीसवां प्रश्न, अवसाद का शाब्दिक अर्थ है? क, उदासी, ख, आवेश। सत्ताईसवां प्रश्न, शीतल वाणी में आग से क्या आशय है? क, कवि के सामान्य शब्दों में भी क्रांति की आग है, ख, कवि के सामान्य शब्दों में सरसता है। अट्ठाईसवां प्रश्न, कवि सुख और दुख दोनों स्थितियों में प्रसन्न रहता है। क, सुख और दुख के प्रति समभाव के कारण, ख, सुख और दुख के प्रति विषम भाव के कारण।
क में समभाव है, ख में विषम भाव है। इन दोनों में कौन सटीक है, इसे आपको चुनना है। उनतीसवां प्रश्न, पंथी का अर्थ क्या है? क पथिक या मुसाफिर, ख वीर या योद्धा। तीसवां अंतिम प्रश्न है, कवि अपने मन का गान किस प्रकार गाता है? कवि अपने मन का गान किस प्रकार गाता है? क दुनिया की परवाह न करके, ख अपने मन के मुताबिक। तो बच्चों, इस प्रकार तीस प्रश्न हुए। सभी प्रश्नों के उत्तर के रूप में दो विकल्प आपको दिए गए, उनमें से आपने सही विकल्प चुन लिया होगा। जिन्हें तीस में तीस मिले वे सर्वोत्तम हैं, जिन्हें तीस नहीं मिल पाए हैं वे इस पाठ को फिर से समझेंगे और पुनः इस Revision test को देंगे तो मुझे पूरा विश्वास है उन्हें पहले से अधिक अंक अवश्य प्राप्त होंगे। धन्यवाद।